अब हम आपको एक ऐसी तस्वीर दिखाएंगे जो लोग तंत्र के नाम पर मजाग से कम नहीं है दोसा के महवा नगर पालिका में कहने को अध्यक्ष तो नर्बदा देवी है लेकिन कुर्सी पर उनका बेटा बैठता है वो भी पूरी धिठाई के साथ रिपोर्ट देखिए जी हाँ यही हाल है दोसा जिले की महुवा नगर पालिका का मा को जनता ने चुना लेकिन राज करता है बेटा लोग तंत्र में मानो चुनावों का मजा कुराने की ठान रखियों इनोंने अध्यक्ष चुनी हुई मा गद्दी पर बैट कर बेटा राच करता है अब जैस गोलमाल में शामिल सभी किरदारों का परिचय भी जान लीजी महुवा नगर पालिका की अध्यक्ष है नर्बदा देपी लेकिन मामले को जानने वाले कहते हैं कि मा की कुर्शी पर बेटा बिजेंदर गुर्जर विराजमान रहता है इतना ही नहीं नगर पालिका उपाध्यक्ष शिला गुर्जर ने अध्यक्ष की गुर्ज़ी पर बेटे बिजेंदर गुर्जर के सिसीटीवी फुटेज निकाल कर जैपू डियलवी तक को भेज दी मामला जैपूर के स्वायत शासन विभागत पूँचा लेकिन अभी तक कोई कारवाई की नहीं गए उपाध्यक्ष का आरोप ये भी है कि लोकतंत्र और कानून दोनों की धज्यां उड़ाई जा रही है उपाध्यक्ष का ये भी कहना है कि कहां की नगरपालिका की गठन के बाद हुई पहली बैठक में यह तैबी हो गया कि चेर्मेन हो या कोई भी पारशर उनके कामकाज या बैठकों में उनके परिजन शामिल नहीं होंगी जिसके आदेश की भी नगर पाले का परिसर में चस्पा किये गए वावजूद इसके चेर्मेन के बैटे ने आदेशों की धज्जियां उड़ा कर रख दी है इधर बीजेपी भी इस मामले में अब खुल कर सामने आ गई है बीजेपी के जिला मंति अभिशेक शर्मा का कहना है कि अध्यक्ष की कुर्सी पर बैट कर कोई भी राज़ की कामकाज संपादित नहीं कर सकता है इस मामले में एस्टियम को ग्यापन सौप कर बिजेंद गुर्जर के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की गई है पहराल जो भी हो मामला दौसा जिला प्रशासन और जैपु डियल्बी तक पहुँच चुका है लिहाजा देखना होगा किस विवाद का निप्टारा किस तरह से किया जाता है लक्षमी अबतार शर्मा जी मीडिया दौसा तो फिलाल के लिए विशेश में बस इतना ही इसी के साथ जी राजस्तान में खबरों का सिल्सला लक्तार जारी है बने रहे देखते रहे जी राजस्तान